हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल में। आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज के इस वीडियो में हरियाणा GK से रिलेटेड अपना चैप्टर रहेगा, चैप्टर फर्स्ट हरियाणा की भौगोलिक संरचना। जानना चाहते हैं ये कौन सी बुक है तो मैं आपको बता दूं, ये राकेश यादव की बुक है। काफ़ी अच्छी बुक है, आप इसको पढ़ लेते हैं तो हरियाणा GK में मुझे नहीं लगता कि आपका कोई क्वेश्चन गलत होगा। और इस टॉपिक, इस बुक की एक विशेषता ये है कि प्रत्येक टॉपिक के पीछे क्वेश्चन दिए गए हैं, तो काफ़ी बेनिफिशियल है आपके लिए। आप वो टॉपिक पढ़ें और वो क्वेश्चन अगर प्रैक्टिस सेट करते हैं तो आपको पता लगता है कि आपको वो टॉपिक कितना समझ में आया है। तो ये इस बुक की विशेषता है। इसी बुक से मैं आपको ये हरियाणा GK करवा रही हूँ। तो देखिए, सबसे पहले राकेश यादव की जो बुक है उसमें पहला चैप्टर है हरियाणा की भौगोलिक संरचना। जानते हैं, देखिए सबसे पहले हरियाणा का मैप दिया गया है, आपको पता होना चाहिए हरियाणा का मैप अच्छे से आपके दिमाग में छपा हुआ होना चाहिए। तो हरियाणा का जो है मैप यहाँ पर दिया गया है। तो हरियाणा की जो सीमा है वो पांच राज्यों दो केंद्र शासित प्रदेश से लगती है। जानते हैं हरियाणा के बारे में। हरियाणा के बारे में जानने से पहले थोड़ी सी हम भारत की भौगोलिक संरचना के बारे में जान लेते हैं। भारत का कुल क्षेत्रफल बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ है, जो विश्व का दो पॉइंट बयालीस प्रतिशत है। तो बच्चों, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में सातवां स्थान है। भारत से बड़े छह देश हैं। कौन-कौन से हैं? पहले है रूस, फिर कनाडा, चाइना, चौथे पर यूएसए, पांचवा है ब्राज़ील, ऑस्ट्रेलिया और सातवें नंबर पर जो पर आता है वो है इंडिया। भारत का सबसे बड़ा राज्य राजस्थान, सबसे छोटा गोवा और हरियाणा भारत का उत्तरी पश्चिमी राज्य है। हरियाणा का कुल क्षेत्रफल इम्पोर्टेंट है, ये कुल क्षेत्रफल चवालीस दो सौ बारह है। भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? एक पॉइंट चौंतीस प्रतिशत है। ये दोनों डाटा इम्पोर्टेंट है आपके लिए। तो भारत का जो क्षेत्रफल है चवालीस दो सौ बारह और भारत के कुल सॉरी हरियाणा का कुल क्षेत्रफल है चौवालीस दो सौ बारह और भारत के कुल क्षेत्रफल का एक पॉइंट चौंतीस प्रतिशत है हरियाणा। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से हरियाणा कौन से स्थान पर है? इक्कीसवें स्थान पर है। हरियाणा राज्य की सीमा पांच राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेशों से लगती है। देखिए हरियाणा, ये जो पांच राज्य हैं जो हरियाणा से लगते हैं, पश्चिमी राज्य है पंजाब, उत्तर पूर्व में है हिमाचल प्रदेश और पूर्वी राज्य है उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड, ठीक है। और उत्तर में है चंडीगढ़ और दक्षिण पूर्व में दिल्ली, दक्षिण पश्चिम में राजस्थान। यहाँ पर इन्होंने ट्रिक दी है, इस बुक में ट्रिक दी है। मैं तो कहती हूँ आप बिना ट्रिक के ही करें, क्योंकि कितनी ट्रिक याद करोगे आप। अगर ट्रिक से याद होता है तो कोई बात नहीं, लेकिन आप वैसे ही याद करने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए ही बेनिफिशियल रहेगा।
तो देखिए हरियाणा के वे सात जिले जिनकी सीमा पंजाब से लगती है, देखते हैं। फतेहाबाद, सिरसा, कुरुक्षेत्र, जींद, कैथल, पंचकुला, अंबाला। अगर आपको मैप याद है तो ये क्वेश्चन आप वैसे ही कर देंगे। अब जानते हैं जिनकी सीमा सात जिले जिनकी सीमा राजस्थान से लगती है, तो सिरसा, भिवानी, फतेहाबाद, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, मेवात, हिसार, इनकी सीमा राजस्थान से लगती है। उसके बाद वे तीन जिले जिनकी सीमा हिमाचल से लगती है, पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर। नेक्स्ट है वो चार जिले जिनकी सीमा दिल्ली से लगती है, गुरुग्राम, फरीदाबाद, सोनीपत और झज्जर। हरियाणा के वे छह जिले जिनकी सीमा उत्तर प्रदेश से लगती है, करनाल, सोनीपत, पानीपत, यमुनानगर, पलवल, फरीदाबाद, इनकी सीमा जो है उत्तर प्रदेश से लगती है। अब जानते हैं भूगोलवेत्ता डॉक्टर जसवीर। भूगोलवेत्ता डॉक्टर जसवीर के अनुसार हरियाणा को मुख्यतः आठ भूआकृतिक भागों में विभाजित किया गया है, जिनका विवरण इस प्रकार दिया है, जिनका विवरण उसने अपनी पुस्तक and agriculture geography of Haryana में किया है। तो ये आठ प्रकार कौन कौन से हैं देखते हैं यहाँ पर। शिवालिक, नंबर दो जलोढ़ मैदान, बालू का टिब्बे युक्त मैदान, तरंगित मैदान, गिरिपाद मैदान, बाढ़ का मैदान, अरावली का पथरीला प्रदेश, अनकाई दलदल। देखते हैं सबसे पहले शिवालिक। ये पहाड़ियाँ हरियाणा के उत्तरी पूर्वी हिस्से में स्थित हैं। ये क्वेश्चन पूछा गया था, शिवालिक कौन से हिस्से में स्थित है? हरियाणा के उत्तर पूर्व में स्थित है। ये पहाड़ियाँ हरियाणा के कुल क्षेत्रफल का एक पॉइंट सड़सठ परसेंट घेरती हैं। इन पहाड़ी इन पहाड़ियों से हरियाणा की चार नदियाँ निकलती हैं। कौन कौन सी? मारकंडा, सरस्वती, घग्गर और टांगरी। पंचकुला से 30 किलोमीटर दूर स्थित हरियाणा की सबसे ऊंची मोरनी की पहाड़ियां हैं। इनकी ऊंचाई समुद्र तल से 1514 किलोमीटर है। मोरनी की पहाड़ियों की सर्वोच्च चोटी करोह है, जिसकी ऊंचाई 1514 किलोमीटर है। जलोढ़ मैदान देखते हैं। हरियाणा में जलोढ़ मैदान कुल क्षेत्रफल का पिचहत्तर प्रतिशत है। बालू के टिब्बे युक्त मैदान देखते हैं। बालू के टिब्बे युक्त मैदान हरियाणा के भिवानी, हिसार, झज्जर, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़ जिले में फैला हुआ है। तरंगित बालू मैदान हरियाणा के दक्षिणी भाग में मुख्यतः महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, गुरुग्राम में स्थित इस मैदान में अरावली पहाड़ियों के आसपास बालू का जमाव मिलता है। ऐसा प्रतीत होता है जैसे रेत रेत रूपी समुद्र से पहाड़ियाँ ऊपर की ओर निकली हुई हैं। ये कम विस्तृत तरंगित मैदान है जिनका निर्माण वायु की निक्षेप क्रिया द्वारा हुआ है। गिरिपाद मैदान देखते हैं। इस मैदान का विस्तार यमुना से घग्गर तक अंबाला, यमुनानगर, पंचकुला जिलों में हुआ है, जो शिवालिक पहाड़ियों के दक्षिण में 25 किलोमीटर चौड़ी पट्टी के रूप में है।
उसके बाद है बाढ़ का मैदान। यह मैदान यमुनानगर से फरीदाबाद तक फैला हुआ है। मारकंडा द्वारा निर्मित बाढ़ को, जो बाढ़ का मैदान है उसे बेट और घग्गर द्वारा निर्मित बाढ़ के मैदान को नैली कहते हैं। अरावली का पथरीला मैदान देखते हैं। अरावली का पथरीला मैदान हरियाणा के दक्षिण पश्चिम के फरीदाबाद, महेंद्रगढ़, मेवात, भिवानी, चरखी दादरी, गुरुग्राम, पलवल जिले में फैला हुआ है। यह मैदान हरियाणा के कुल क्षेत्रफल का तीन प्रतिशत है और इस क्षेत्र का सबसे ऊंचा भाग नारनौल नगर के दक्षिण पश्चिम में कुलताजपुर गांव में स्थित है, जो छह सौ बावन मीटर ऊंचा है। इसे ढोसी की पहाड़ियों के नाम से भी जाना जाता है। इन पहाड़ियों का संबंध, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ढोसी की पहाड़ियों का संबंध कौन से ऋषि है से है? तो इन पहाड़ियों का संबंध ऋषि च्यवन से है और इन मैदान की जो ऊंचाई है वो 225 से 500 मीटर है। अनकई दलदल, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, अनकई दलदल कहाँ पाई जाती है? अनकई दलदल हरियाणा के सिरसा जिले में पाई जाती है। कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं, मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये तो बिल्कुल इम्पोर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इनको तो रट लीजिए। मेसोजोइक काल के दौरान हरियाणा की भूगर्भिक संरचना में महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए। नेक्स्ट है कर्नल एम एल भार्गव के अनुसार हरियाणा के दक्षिणी भागों को समुद्र छूता था। भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से हरियाणा को तीन इकाइयों में बांटा गया है, हरियाणा, कुरुक्षेत्र हरियाणा और भट्टियाना। हरियाणा की पांच राज्यों व दो केंद्र शासित प्रदेशों से सीमा लगती है। हरियाणा का क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन सा स्थान है? इक्कीसवां स्थान है। हरियाणा का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का एक पॉइंट चौंतीस प्रतिशत है। हरियाणा का तिरानवे पॉइंट छिहत्तर प्रतिशत भाग समतल और तरंगित मैदान है, जो सामान्यतः घग्गर यमुना का मैदान के नाम से जाना जाता है। हरियाणा के मैदानी भाग की समुद्र तल से ऊंचाई 700 से 900 फीट है। मोरनी की पहाड़ियों का सर्वोच्च शिखर करोह है, जिसकी ऊंचाई 1514 मीटर है। हरियाणा की पश्चिमी सीमा पंजाब के साथ घग्गर नदी बनाती है। हरियाणा की पूर्वी सीमा उत्तर प्रदेश के साथ यमुना नदी बनाती है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, इंपॉर्टेंट फैक्ट थे। देखिए अब इस चैप्टर से रिलेटेड हम एमसीक्यू सोल्व करेंगे, देखते हैं आपको कितना याद हुआ है, कितना समझ आया है। तो यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन है, हरियाणा का कुल क्षेत्रफल पूछा गया है, तो राइट आंसर भी हो जाएगा चौवालीस दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर। उसके बाद पूछा गया है जलोढ़ मैदान हरियाणा के किस जिले में विस्तृत नहीं है, तो पंचकुला राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सिरसा का नैली क्षेत्र, सिरसा का नैली क्षेत्र जो कम उथला तथा चौड़ा है, हरियाणा के किस भाग में आता है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा अनकई दलदल।
नेक्स्ट है घग्गर यमुना मैदान की ऊंचाई बतानी है 300 मीटर। नेक्स्ट है अरावली का पर्वतीय ये पथरीला प्रदेश कहाँ नहीं है बताना है, तो रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, भिवानी में फैला हुआ है, पंचकुला में नहीं है। नेक्स्ट है भौगोलिक दृष्टि से हरियाणा को तीन इकाइयों में बांटा गया है, इनमें से कौन सी शामिल नहीं है? तो कुरुक्षेत्र हरियाणा भटियाना शामिल है, फतेहाबाद नहीं है यहाँ पर। नेक्स्ट देखते हैं तरंगित बालू मैदान कहाँ पाए जाते हैं, तो तरंगित बालू मैदान गुरुग्राम, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़ में पाए जाते हैं। उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हरियाणा के किस मैदान का सबसे ऊंचा भाग नारनौल के दक्षिण पश्चिम कुलताजपुर ग्राम में है, जो छह सौ बावन मीटर ऊंचा है। नेक्स्ट ऑप्शन राइट फर्स्ट हो जाएगा अरावली का पथरीला मैदान। मारकंडा क्या है? ऑप्शन ए राइट हो जाएगा हरियाणा की नदी। हरियाणा के दक्षिण पूर्व में कौन सा प्रदेश अवस्थित है? दक्षिण पूर्व में देखिए दिल्ली है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा प्रदेश हरियाणा के उत्तर में स्थित है? राइट आंसर भी हो जाएगा हिमाचल प्रदेश। हरियाणा राज्य का देशांतरीय विस्तार कितना है? तो चौहत्तर अट्ठाईस से सतहत्तर डिग्री छत्तीस पूर्वी देशांतर के मध्य है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा प्रदेश हरियाणा के दक्षिण पश्चिम में अवस्थित है? दक्षिण पश्चिम में अवस्थित है ऑप्शन डी राजस्थान। नेक्स्ट है हरियाणा के किस भाग में शिवालिक पर्वत श्रेणियां पाई जाती हैं? उत्तर पूर्वी भाग में। नेक्स्ट है हरियाणा का घग्गर यमुना मैदान कितने प्रतिशत भाग पर विस्तृत है? तिरानवे पॉइंट छिहत्तर। अगला क्वेश्चन है कर्नल एम एल भार्गव के अनुसार हरियाणा के किस भाग को समुद्र छूता था? दक्षिणी भाग को समुद्र छूता था। नेक्स्ट है हरियाणा के मैदानी भाग की समुद्र तल से ऊंचाई बतानी है, तो राइट आंसर 700 से 900 फीट। नेक्स्ट है राज्य का कितना प्रतिशत भाग पहाड़ी एवं चट्टानी है जो अरावली की अवशिष्ट पहाड़ियों के रूप में जाना जाता है? यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है हरियाणा के कितने प्रतिशत भाग में उप शिवालिक और शिवालिक की पहाड़ियों का विस्तार है? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए वन पॉइंट थर्टी एट प्रतिशत। नेक्स्ट है हरियाणा के किस भौगोलिक इकाई को जटियात क्षेत्र कहा जाता है? ऑप्शन सी राइट हो जाएगा हरियाणा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। गिरिपाद मैदान से संबंध कथनों में कौन सा गलत है यहाँ पर बताना है। देखिए गिरिपाद मैदान के बारे में यहाँ पर कौन सा कथन गलत है वो बताना है, तो ए ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। यह मैदान अपेक्षाकृत कम उपजाऊ है, तो ये यहाँ पर गलत है, बाकी यहाँ पर कोई गलत नहीं है। इस मैदान को ढाल जो है उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की तरफ है, ये सही है। यह मैदान अत्यधिक उपजाऊ है, ये भी सही है। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट चलते हैं, हरियाणा के किस मैदान का ढाल अत्यंत मंद है, यहाँ पर बताना है। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा यहाँ पर, जलोढ़ मैदान का। नेक्स्ट है, हरियाणा के उत्तर पश्चिम भाग में घग्गर और मारकंडा नदियों द्वारा बनाए गए बाढ़ के मैदान को क्या कहते हैं? राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, घग्गर के मैदान को नैली, मारकंडा के मैदान को बेट कहते हैं। नेक्स्ट है, किस भूगर्भिक काल में हरियाणा राज्य की भूगर्भिक संरचना में महत्वपूर्ण परिवर्तन हुए थे? ऑप्शन बी हो जाएगा मेसोजोइक काल। नेक्स्ट है, किस भूगर्भिक काल में हरियाणा राज्य की नदी, नाले, पहाड़ आदि का सुचारू रूप से निर्माण हुआ? बताना है। Right answer option first, Cainozoic काल। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से हरियाणा के किस जिले में शिवालिक पहाड़ियों का विस्तार नहीं है? तो यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा रोहतक। यमुनानगर, अम्बाला, पंचकुला में शिवालिक पहाड़ियों का विस्तार है। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले के निकट मोरनी पहाड़ियाँ स्थित है? राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा पंचकुला। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा मोरनी पहाड़ियों का सर्वोच्च शिखर है? राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करो। नेक्स्ट, अरावली की पहाड़ियाँ हरियाणा के किस क्षेत्र में स्थित हैं? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा डी, मेवात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अरावली की श्रेणियाँ हरियाणा के किस भाग में स्थित है? राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दक्षिण पश्चिम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा की सीमा किस पड़ोसी राज्य के साथ सबसे लंबी सीमा है? बताना है। राइट आंसर बी हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा की सीमा कितने राज्यों से लगती है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पाँच। नेक्स्ट, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में हरियाणा राज्य का कौन सा स्थान है? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा सी, इक्कीसवां स्थान। नेक्स्ट, हरियाणा राज्य की सीमा कितने राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेश से लगती है? तो पांच राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेश से हरियाणा की सीमा लगती है। राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर। नेक्स्ट है, हरियाणा का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? बताना है। तो ऑप्शन सी राइट हो जाएगा एक पॉइंट चौंतीस प्रतिशत। नेक्स्ट, हरियाणा के किस जिले की सीमा हिमाचल प्रदेश से नहीं लगती? बताना है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कुरुक्षेत्र।
नेक्स्ट, हरियाणा के दो जिले जिनकी सीमा अन्य किसी राज्य से नहीं लगती। राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन डी, रोहतक और चरखी दादरी की सीमा किसी अन्य जिले से नहीं लगती, राज्य से नहीं लगती। ठीक है, नेक्स्ट है पंजाब के साथ हरियाणा की पश्चिमी सीमा कौन सी नदी बनाती है? राइट आंसर हो जाएगा बी, घग्गर नदी। तो ये था आज का टॉपिक हरियाणा की भौगोलिक संरचना, उससे रिलेटेड एमसीक्यूज भी सोल्व करें, अच्छे से रीड करिएगा, एमसीक्यू सोल्व करिएगा, आपको ज़रूर ये टॉपिक तैयार हो जाएगा। ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.